पहली बात तुम्हें कहूं कि जो इस रिपोर्ट की बातों को डाइलूट करने की बात कही जारे ही कि जार्बिस फोरोस की जो का ओपेन फाउंडेशन जो था वो इसके पीछे है और ये जो ओफी सी आर्पी और अर्गनाइट ट्राइम और एंड करप्सन रिपोर्टिंग प् अपने फोरेश हैं इन्होंने कई बार कुछ टिपडियां भारत विरोती की करते रहे हैं इसलिए ऐसा कहा जा रहा है ये भारत के प्रणिती से जलके इस तरह की रिपोर्ट ला रहे है जबकि इसको इधन से समझें कि ये जार्ज फोरोस का इसमें कोई रोल नहीं है इसमें रागफेलर फाउंडेशन, कोड फाउंडेशन, ओक फाउंडेशन, ये सारे के सारे उने मिलके एक संस्का बनाई जिसके 24 रिजिनियर सेंटर है और बड़े-बड़े कौर्णामिनिस्ट अनलाज सीश सारे लोग काम करते हैं सब ने कहा है आपको इस जन से समझो जब आपक करते हुआ जिवा और वहीं पर ध्यान नहीं देते कि ब्लूंबर्ग बिलेनर इंडेक्सी कहता है कि कोरोना के समय सर कोरोना के समय जब देश की अत्विफसा तेवी पर्षेंट नीचे जा रही थी तो इस एक आदमी की संपत्ती 34 अरब डालर से होके 84 अरब डालर हो जाती ह महिने में यानि 500 प्रिश्चत 6 महिने बढ़ी यानि 500 प्रिश्चत ग्रोथ साल आना किसे कहते हैं आप 5 गुना एक रुपया का दो रुपया कहना करना जुए में आज कला रहा है एक रुपया का 6 रुपया करना फट्टा होता है तो ब्यापार कैसे हो गया और गिरिस भुडवा की कमप्री यह रही और विनोज अदार्णी की कमप्री यह रही यह मिश्टर चुंग है यह मिस्टर आहिल है पैसे हवाला की जरिये गए वहां से शेल कंप्री में भरे गए वहां से क्योंकि विनोज जी के साथ से कंप्रीयों में डिरेक्टर भी हैं दोनों बंदे वहां के पैसा अदानी जी कि हाँ रहा है और खुम्बाल काटा चान्दी काटी समझे गए और अब सवाल ये उठता है कि एडी जो हमारे 16 गिल में डेरा डाले हुए है उसको ये नहीं दिखाई देता उसको तेकी स्टेफल ब्रांच बनानी पड़ेगी मेरा मानना है एक दुबाई में अलग्से ही उनको रीजिनल आपकी सोलना पड़ेगा अगर सही में इसकी डाच हो लेकिन बड़ी अच्छी बात अभी कह रहे थे संजे जी ने भी कहा कि महत्पूर बात ये है कि ये जो सेवी है उसका क्या रोल है जब इतना बड़ा घोटाला होता है हर बार प्रोटेक्ट करने की कोशिश की जाती है आप समझ रहे हैं सेवी की जादिये जिवालिया करोड के बड़ाबर है उतरे बड़े घर में रहता है वो दिवालिया है अफिसियल हमारे यहां है हमारे यहां सम्मो है जो आटो फिल्ड में कभी उसने नड़बोल का काम नहीं किया है वो हमारे यहां राफिल जैसे जो दुलियां का समुनत हवाई जाज है उसका काम उसको मिल जाता है यह हमारे यहां ही सम्मो है और कैसे सम्म हो है आप कह रहे थे कि परिवार के बारे में जो कह रहे थे संजेब भाई संजेब भाई मैं जोड़ना चाहूंगा परिवार है मोदी जी का वो परिवार को प्रोटेट करने के लिए जाते हैं ग्रीश गए थे अब इसमें आप लोग और को कोला का ठेका मिल जाता है तो ये अइसा नहीं है एक परिवार है उसको प्रोटेक्ट किया रहा है बकाइदा समझे है और ये जो रिपोर्ट है यह महत्पूर इसलिए है इसमें मद्धंबर जो पेट काट के चवणनी चवणनी जोड़ता है उसके पैदे पर डाठा डाला जाता है समझ गये यहां तकि एलाजी का पैसा आईले फेस के बारे में जामते होंगे दिवाल मतलब बरबादी कर दी आईले होने उसको तो और आज भी मैं कहता हूं कि लाइफ इसलिए का पैसा को उठा के ऐसी कंपनियों में लगाना इससे हर हाल में मेरा मानना है कि एक क्राइब है क इसी क्युमत में मर्ध हमवर्क के पैसे प्इयप के पैसे डी पिफ के पैसे जिस तेर्व टाइवर्ट कर रहे हैं तो ये आश्यद को और इक रे遊戲 करे दो हूं calon Baba को बहुत है कि इक पहली और आपके किसानों के साथ सो लोग मर्दे की बात तो उस दोर में किसानों के मुद्दे पे आपके हाँ भी मैं इस बात पेडल में रहा हूँ आपको ख्याल होगा मैंने जब तीनों कानून आये थे तो मैंने इसेंशल कमोडिटी एक्ट में जो फराउधान थे कि अनलिबिटेट स्टोरेज ग्रें दुग्रे नो हो जाए यह प्राउधान था और वो कानून तो बना नौमबर दिसंबर में बना है और लेकिन नौमबर में लागू हुआ सितंबर में गया फ्रोर पे लेकिन यह विधेयक बतलब अज़ा देश बनके आया था पांच जून कानून बनके लेकिन करीब 22 ऐसी कंपनिया थी जो अडानी जी ने बनाई थी मदप्रदेश में और देश के अलग अलग जगहों में जो की गोदाम बनाने के लिए थी वेर हाउसिंग के लिए लॉजिस्टिक के लिए यानि कानून बाद में आया लेकिन कानून के पहले ही गोदाम बनाने के लिए इसेंशिल कमोडिटी एक्ट के तहाथ अल्लिमिटेट गोदाम को वस्वादाज को खरीद के रखने के लिए पहले गोदाम बना लिए गए बनने लगे थे तो ये 22 कंपनिया तरही बनेगी थी तो जब सरकारी नीती का फाइदा कार्परेट मिलके लेकिन जब नीतीया ही कार्परेट के लिए बनने लगे पूरी पूरी तो आम आदमी तो हाशे पे जाएगा है अब क्याहे आप नितिंगड करीजी की बात करें तो इस सरकार में आप इसी को बेदाग नहीं रख सकते हैं आपको ख्याल होगा कि जिस कोल घोटाला की बात कर करके सब्ता पे आए दोहजार चोड़ा उसी कोल घोटाले में तब मतपर्दे या प्लचतिवगड में रवन सिंग जी का राज्ता भाजपाकता और यहां के कोल ब्लाक आबर्टन में निसिंग जी का नाम आया था इनके करीबियों को किया गया था आबर्टिक की गई थी ख उगर भी खरीदी गई है उनकी जाज के लिए तो महराख्ष के बीजीपी ने लिखाता की इडी से जाज कराई जाया अभी जाता पुरारी बात नहीं है तो इस तरह से लंबी है अभी स्वीडन की बात कर रहे हैं से संजय जी स्वीडन में भी एक आटो मोबाइल कंपनी न मतलब जिसका हर एक ले लूटा है ये कह सकते हो जिसका जितना तामन था उसको उतनी सौगात बिली अब कौन की तरह ले जाए दहार सवाल अडानी खा तो मैं ये चीज़ जरूर कहूंगा कि अल्य देशों के मीडिया में आप देखेगा कि कार्पुरेट के घुटाले को उ तो बड़ी कंपनियों के एक तरफ से कर्वचारी की तरह भी हैप करते हैं आप देखेगा कार्पुरेट के हाथ में ही असल सकता है हमारे हाँ तो घुटाले तो एक कार्पुरेट के उजागर होने चाहिए जैसे हलका में हमने दो लाक लेते वे पकड़ लिया पाश लाक ल आदमी को समझाने के लिए मैं बताना चाहूंगा असी पार जी यह आम आदमी में को इस तरह से समझे अडाले के घुटाले को कि मोदी जी ने जो वाजा किया था कि काले अध्यम इस देश में वापस आएगा जो गया है वो वापस आया कैसे आया वो सुंग मिंग लुंग और अली यह जो दोडों कंप्रियां थी इनको हवाले के जैसे काला धल गया और उन्होंने जो टेक्स हेवेंस हैं वर्जिन आईलेंस हैं वहां जहां कि कोई पुछता नहीं कहा कि पैसा है किदर से आया कहा डाले उन कंप्रियों में डाला उन बोरों में भारा उन बोरों के चक्कर में उनलोगों ने तो पैसा कमाया लेकिन पैफा अगर डूबेगा या डूबा है या डूब रहा है बीच में तो केवल गरीब रादमी का डूब रहा है मध्यमबर का डूब रहा है ये बड़ी चीज है अब इसको इजन से भी समझेए कि आदानी बहुत बड़े हो ग बात करो तो आप बंगला देश जी से सबसे गरीब देश मानते थे आप घालत उसके पैसे किये है कि आप भारत का एक सोबसोना रूपया देंगे तो सो रूपया वापस देनेगा सतर साल बातर साल में रूपे क्या ऐसा ओमुलियन ने आपने नहीं देखाता वोट में वोट की राजनीती में कैसे कनवर्ट होगा ये अलग चीज है क्योंकि हमारे हमारे हाँ सोर सुनते हैं हम लोग फैक्ट कम देखते हैं फैक्ट जो है मेरा बालना है कि फैक्ट पर बात होनी चीए नई जर्दिशन जो आ रहे ही पढ़ी दिखी जर्दिफन है वो समझती है कि इस तरफ से शेल कंप्रियां होती है कि इस तरफ से इखाता हो रहा है तो अब मुझे उम्मीद है कि इसका फरक चुनाव में दिखेगा तो कम बई मान लोग कम फड़े होई टमाटरों में से कम फड़े टमाटर हम छाट पाएं तो मैं उसे ही अपनी कफलता मानूगा